स्वागत बंदन, आज हम कक्षा नवं एवं कक्षा दसं दसं कक्षाया और नवं कक्षाया तंतरगत जो व्याकरण है उसको पढ़ेंगे और समझागे जैसे कि आप देख रहे हैं यह है कारत और एवं विभक्ति प्रकरण सबसे पहले आता है यहाँ पर कारत साक्षा किरियान वयत्म कारतम यहने जो किरियान वयत्म कारतम अर्था जैसे शब्द का किरिया के साथ सीधा सम्माद होता है वह क्या कहलाता है कारत तो साक्षा किरियान वयत्म कारतम यहने किरिया को किरिया की साथ जिसका क्या होता सीधा साक्षा के सीधा सम्माद होता है तो किरियान वयत्म कारतम अब आता है दूसरा किरियान जनकत्वं कारतम करियां जनकट्वं कारकट्वं अधा यसके दीवरा वात्य में किरियांगे करने वाले को क्यों में करता है संस्क्रित में कार्खों की संख्या कितनी वानी गई है शए मांदें, संबंद और संभुधन को कार्फों के अंतरगर नहीं माना जाता, क्योंकि संभुधन कार्फा पृषित सीदा संभुधन को प्रत्मा मृवथि के अंतरगर नहीं सापने हैं, जैसे अब एक दिया है आपको समझें जैसे रामस याने राम का पुत्र याने पुत्र और पढ़ती हमने पढ़ता है तीक है अब राम का इससंबन्द पुत्र यानी करता और पढ़ती यानी पी इस वाक्य में पढ़ता है किरिया से पुत्र करता का भी सीधा संबन्द तीक है फिर राम का नहीं राम का संबन्द तो क्या है पुत्र से है पढ़ने से नहीं है अता हो राम को हम कारत नहीं मान सकते क्योंकि कारत वह होता है जिसका किरिया से सीधा संबन होता है वह कारग होता है अताहसुन्स्क्रित में कारग छे ही होते हैं और विभक्तिया जिती होती हैं साथ कारग छे विभक्तिया साथ होती हैं कारग और विभक्ति में यही अंतात होता है कता करण्त चकरणंब चसंप्रदानं तब खेच्च अपादान पिपकरण मित्र यागू कार कानी शष्ष्ष हम कारिकंई और निम्रिचित्र के माध्याम से समझ सकते हैं आप यहां पर देखिए दिया है जैसे चित्र की सहायता से है जैसे मत्रा नग्रस, आप यहां दिया है राजा, दानम, हस्ते, भिक्षुकाय, पोशा, नदी, टटी जो राजा के संबंदान से, दान का हाथ से, विक्षुकाय से, फिर उसके बोश से, जो तधन बोश से, फिर नदी टट, तर आता है यह, यच्छती यानि बेता, आप मत्रा नगर का यहां पर देखिए दिया है संबंद, तो राजा से, तो राजा कौन हुआ, कर्ता, दान से, क्या हुआ, कर्म, फिर किस चीज से दे आपको हास से, तो यह हुगा कर्म, किसको दे रहा है, वा धिप्षुको, संब्रदान, कहां से दे रहा है, भजाने से, यहने, अपादान से, अब अधी कर्म, तो नदी, में पार है न, तो नदी के पिनारी होगा, अधी कर्म, तो क्य जब यहां पर आथा है कारण चिल आप जैसी यहां पर डियें है विवक्ति यहां दिया है कारण और यहां दिया है। अब विवक्ति तो कौन से विवक्ति प्रत्मा विवक्ति दुतिया विवक्ति तितिया विवक्ति चतुर्थी विवक्ति पंच्मी विवक्ति सश्ची विवक्ति सथमी विवक्ति और संबुद्धि अब यहां पर प्रत्मा विवक्ति का संबंद क्या है तर्ता दुतिया का क कर्ण के लिए अपादान के लिए अपादान के लिए अपादान से अलग होने करते हैं तो इसे तड़िता के लिए अधिकारन, अधिकरण है जो मेर या पर, फिर संभोधन से लिए अरे हैं तो इस तड़ितार अधिकरण हैं यहां बार आदे शाहर होने संभोधन, इसकी बाहर आता है विभक्ति, क्या आएगा यहाँ पर विभक्ति हिंदी भाषा में विभक्तियां आठ होती हैं और संस्कृत में संहोधन को प्रद्म विभक्ति में ही मानती हैं इस प्रकार संस्कृत में विभक्तियों की संख्या चित्ति होगे साथ होती हैं उसमें जैसे प्रत्मा, दुतिया, कृतिया, जदुर्थी, अंच्वी, सस्टियो, सख्वी जे उने कहीं भी आपको बताया था कि संस्कृत में विभरतियां कितनी होती हैं साथ ये विभरतियां जो हैं दो प्रतार से प्रयोग में आती हैं पहला आता है कारग विभरति, किसमें कारग विभरति, कारग विभरति में जैसे किरिया के अनुसार संग्या आदी शब्दों में लगने वाली विभरतियों को कारग विभरति कहते हैं किरिया के नशार संग्या आधी शब्दों में लगने वाली विभक्तियों को कार्व विभक्ति कहते हैं, जैसे कैसे मौना पुस्ततम पढ़ती, उभाय विभक्ति ने किसी पद या शब्द को मानकर जो विभक्ति होती है, किसी पद या शब्द को मानकर जो विभक्ति होती है उसे उप पद्रहित है थी कहती हुआ दो पकद्रहित को पड़ित हो आज VAR रख्ष आती क्या merit जैसे ब्र्हमा परितव्प्रक्षासंति तो परित हैcha पर जार ही जालों क्या में चारूर्षासंति लेक्षraine अब इस बात्र में जो पर्टव पद के कान ब्रामूंनमे कोंसी वभक्ति दुतिया ब्रभक्ति का प्रयों हूइ बात्र में पर्टव शब्द के कान ए Convention ब्रभक्तिए का प्रच्टव दृस्ट्श हेए ऐसे मिद्धि नियुक्ति ठीम है आप यहां पर आता है करता तारक याने प्रधुमावर्ण करता वार्थ में आपको समझाया कि करता तारक में कौस्वर्थ क्रिया के करने वाले को क्या प्रधुमावर्थ अर्थात वाक में जिस संध्या या सवनाम शब्द को कार्था करने वाला या भूने वाला समझा जाए उसी क्या कहते ही करता कहते ही और फुर्थ वाच में करता में रत्माविभत्ती का प्रयोग होता है कौस्वर्थ पीता प्रयोग होता है तर्थात बात में जिस संध्या सरनाम शब्द को कारे करने वाला या वोने वाला समझा जाए उसे कहते ही तर्था ठीक है आप उधाना समझे जैसे रामा गच्छ तो कौन जा रहा है यहां पर कौन जा रहा है राम पिरिया क्या हो रही ह और रहा धाम गच्छ तो राम गच्छ जाता है दूसरा सह पढ़ति वहां क्या कर रहा है पढ़त आपकल आप अब आताए कर वैं तो इस प्रखार से कर बाच्च में कर्वें प्रत्मा मुम्स्चित अपड़िव होता है राम की जारा मिवां ग्रंद कंभाा जाब तो रामे ब्रल्था पठिया इसी भी शब्द को संस्कृत में बताने के लिए लेंग, परिमान और बचन में भी क्या प्रत्मा का प्रयोग किया जाता है जिसे राम, मोहन और रमेश तो क्या जाएगा राम, मोहन और रमेश अब बाल, बाली का चात्र चात्र बाल का बाली का बाल चात्र और चात्र आब आता है कर्मकारत है जुदिया बिभक्ति कर्मकारत में से बिभक्ति आएगी जुदिया बिभक्ति जिस पर किरिया का पल पढ़ता हो। उसे कर्म पहते हैं। अचलgriff कर्था जिसको सबसे अधे की चाहता है। कर्म कारट में कौन सी। बात्ति बथाया है। उन्हें गुत्या collaborनी का प्रयोद होता है। नारान ben बाहर का पत्रम लेखते ही। आप यहां देखिए वो को पद दिखाते हैं अभिता, परिता, वर, समया, निशर्व, रप्रती यनूँ बिना इत्याधी के योग में दुधियविधक्ति बोती है। जैसे ग्राम, अभिता बना अस्ती, ग्राव के चारो ओर प्याद़ं। क्रिश्न, परिता, भर्था, संती, क्रिश्णी के चारो ओर क्याद़ं। कर लाम् मिष्कहा बनाफिगौन के पास्वाने हां मूंखं मुधको क्या है जुप्रादै ग्रांबर्भारथी गच्चती ग्रामेण नगर की ओल से हुद गादा है। दश्रत वर रामन ब्रावेर रामा आप दिया है, तो क्या जो है दश्रत राम के बिना नहीं जी सके? आप नहां आता है दुशेश, क्या है यहां पर? दुशेश, बिना इस उख पद के साथ में दुटिया दुटिया पंच भी, तीनों बिवक्तियों में से कोई भी लगा सकती। उभथा, सब्चा, देव, अबडीू, अधुधा, अंत्रा, ट्याथी में से अधुथी जैसे खृष्नाई फ़यां गोपा संस्ती क्षिया कं अबाद गोपा संस्तिया Galit नोढ가지고 यंदि के आछे पकी चारोजोन झारा संसिया धिज््यानिय में जिल्सक्र लोग की उपर उपर और नीचे नीचे कौन है हरी कृष्ण वंत्रे ने अन्यान ना इक्षाम कृष्ण को छोड़कर अन्यपूर्ण नहीं चाहती परिश्ण अंतरा सुखनास्ति परिश्ण के बीच में सुख नहीं है शी स्था अस धात्यों के पहले अधी सर्व दवागो तो कोंसी रुभत्ति होती है दुधिया रुभत्ति होती है शी स्था आस धात्यों के पहले अधी जैसे राजा पर्यकम अधी शेते क्या जाए राजा कलों पर सोता है हरी बैकुर्द्रम अधित तिष्छपी हरी कहा लगते ही बैकुर्द में लगते हैं तेरे सादुवा आसनम अध्यायास्ते सादुवासंपत लेते हैं इस प्रकार यहां पर हम्याक कारक ववक्ति को पढ़ाया और समझाया आप लोग इस उधार्णों को बत अच्छे समझेंगे और पढ़ेंगे कॉपी मिलतेंगे धन्या